हेलो बच्चों कैसे हैं आप सभी चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा 8 की वॉक्षीट नमबर 10 जो की 25 अगस्त 2021 की वॉक्षीट है और आज का विशह है सामाजिक विज्ञान और आज हम पार्ट पढ़ेंगे हमारी इतिहास की किताब का पार्ट 2 जो की है व्यापार से सामराज्य तक तो चलिए शुरू करते हैं कंपनी की फॉज अंग्रेज अपनी सेना को सिपॉय आर्मी कहते थे सिपॉय जिसको हिंदी में हम सिपाही भी कहते हैं जहां मुगल फॉज मुख्य रूप से गुर सवार और पैदल सेना थी जिन्हें तीरन दाजी और तलवार बाजी का प्रेसिक्षन दिया जाता था वहीं ब्रिटिश सेना में सिपाही मास्केट यानी पैदल सैनिको के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली बंदूग तो अगर आपको कोश्चन ये पूछता है कि मास्केट क्या होता है तो आप बोलेंगे ये कि पैदल सैनिको के इस्तिमाल की जाने वाली बंदूग को ही मास्केट कहा जाता है और मैच लॉग इसका मतलब है बारूद को माचिस से चिंगारी देने वाली बंदूग से लेस थे तो यहां देखिए हमें एक अंतर पता चलता है कि जो भारतिय सैनिक थे वो या तो पैदल सेना थी या उनके पास जो हथियार थे वो तीर और तलवार थे जबकि हम अंग्रेशों के पास देखे तो उनके पास मास्केट और मैच लॉग जैसे आधुनिक हथियार थे और यही बनाता है ब्रिटिश सेना को हमारी भारतिय सेना से जादा ताकतवर और इस वज़े से ही वो भारत के अलग अलग शेतर पर कबजा कर पाए थे दोनों फॉजों के बीच मुख्यता यह अंतर थे तो हम देखते हैं अब हमारी भारतिय फॉज और इस्ट इंडिया कंपनी की फॉज में क्या अंतर है पहला अंतर है मुख्य रूप से सवार यानि की प्रसिक्षित घुड सवार और पैदल सैनिक कम थे यानि कि यहां पे अगर हम कहें गुड सवार जादा थे और पैदल सैनिक कम थे मुगल सेना में जबकि अगर हम ब्रिटिश इंडिया की बात करें तो सवारों की संख्या यहां पे कम थी यानि कि घोडे पे चलने वाले सैनिकों की संख्या काफी कम हुआ करती थी जबकि जो सैनिक पैदल चलते थे वो काफी ज़्यादा थे तीसरा है तीरंदाजी और तलवार भाजी से निपुण सेना थी मुगल के पास जबकि बिटिश के पास जो सेना थी उनके पास बंदूग चलाने में वो निपुण थी यानि बंदूग चलाने का उन्हें क काफी जादा प्रसिक्षिन दिया गया था चौता है विशाल पेशेवर प्रसिक्षित सेना नहीं थी यानि मुगल सेना जो थी वह बहुत जादा ट्रेंड नहीं थी उसको बहुत कम प्रसिक्षिन दिया गया था और आवशक्ता पढ़ने पर ग्रामीर सशेस्ट किसान भी सैन हो जाया करते थे और अगर हम ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी की फॉर्च की बात करें तो सिपाहियों को यौरोपिय धंका अभ्यास और अनुसाशन सिखाया जाता था यानि वो बहुत अच्छी तरी से के ट्रेंड थी और उनके पास एक सेना पती था और उसके जो भी डिसीजन होते थे जो भी उसके ऑर्डर होते थे वो सेना उसको पूरे अनुसाशन के साथ फॉलो करती थी पेशिवर और प्रसिक्षित सेना थी तो इस तरह से अगर हम दोनों में कंपारिजन करें अंतर देख कर में अंग्रेज कई बार जाती और समुदाय की भावना को नजर अंदाज कर देते थे तो देखो जो अंग्रेजों के पास सेना थी उनमें से बहुत सारे लोग तो वहां ब्रिटिश से ही आये हुए थे ब्रिटिन से आये हुए थे लेकिन उनमें से बहुत सारा ऐसा भी म बाइरा नहीं रखा वो चाहते थे कि उनकी सेना बैस्ट से बैस्ट हो और इस वजे से उन्होंने जाती और समुदाय जो प्रचली थी यहां पर उसको नजर अंदास कर दिया पर सिपाही किसी ना किसी समुदाय के सदसितों थे ही अपने जीवन और अपनी पहचान के एहसास म से आने वाले बदलाओं को सिपाहियों ने किस रूप में देखा यह 1857 के विद्रों में सपस्ट जह लगता है तो 1857 का जो विद्रों है जिसको भारत का पहला सुतंतरता संग्राम भी कहा जाता है उसमें बहुत सारे फैक्टर के हलावा एक फैक्टर यह भी था कि जाती और समुदाई की जो भावनाओं को ठेज पहुचाया था अंग्रेजों ने उसके खिलाफ भी एक विद्रों हुआ था 1857 में व्यापार से सामराज्य तक नामक इस पार्ठ के सारांश के रूप में हम कहते हैं कि इस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी से बढ़ते इनीजिव सदि की शिरुआत में कई भाव तकनी के आने से यह प्रकरिया और तेज हुइ देखो हुआ क्या की कंपनी ने बहुत सारे शेतर परsters सान नई तकनीके सामने आ गई थी जैसे कि भाब तकनीक की खोज हो चुकी थी इसका मतलब कि इस भाब तकनीक का इस्तमाल करते हुए बहुत सारी मशीनों की शुरुवात कर दी गई थी तब तक समुद्र मार्ग से भारत पहुंचने में 6-8 मां का समय लगता था अब केवल 3 हफत में जहाज की यात्रा से भारत पहुंचा जा सकता था यानि इस भाब की तकनीक के द्वारा अब जो जहाज चलाए जाते थे उन जहाजों से सिर्फ 3 हफतों में ही भारत पहुंचा जा सकता था अता ज्यादा से ज्यादा अंग्रेश और उनके परिवार भारत जैसे दूर देश में आने लगे यानि अब भारत में आने वाले अंग्रेजों की संख्या बहुत जादा बढ़ गई थी अठार सो सतावन तक भारतिय उप महाद्वीप के 63% भूभाग और 78% आबादी पर कंपनी का सीधा साशन स्थापित हो चुका था यानि 63% इंडिया का जो एरिया है वो अंग्रेजों के कबजे में जा चुका था और उस एरिया में रहने वाले 78% लोग थे जो सीधे सीधे कंपनी के साशन के अधीन आ चुके थे देश के शेश भाग और आबादी पर कंपनी का अप्रत्यक्ष प्रभाव था यानि इस 63 के अलामा जो 37% एरिया बच गया उसमें थे तो भारतिये साशन पर वो भारतिये साशन भी पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं थे वो इन डारेक्ट वे में कंपनी के ही नीचे काम करन थी और 30% एरिया ऐसा था जिस पर कंपनी का डारेक्ट रूल तो नहीं था पर कहीं ना कहीं अपनी जो पकड़ है कंपनी ने काफी जादा मजबूत कर रखी थी इस एरिया पे भी अब हम कुछ कोशन करते हैं इस पर बेस्ट कोशन नमबर वन है मुगल फॉज और बिटिश इस इस इंडिया कंपनी की फॉज में कोई दो अंतर लिखिए तो यहाँ पर हमें चार अंतर बता रखे हैं इन चारों में से कोई भी दो अंतर आप अपनी कॉपी में लिख देंगे दूसरा प्रशन है कि भारती जनता सिपाही के रूप में कंपनी के लिए काम क्यों करती तो देखे उस समय भारत एक एकलोता देश नहीं था मतलब पूरा का पूरा जैसे आज हम कहें हैं कि हम भारतवासी हैं तो उस वक्त ऐसा नहीं था भारत छोटे-छोटे टुक्डों में बटा हुआ था अवद है है हैदराबाद है बंगाल है तो यह रियासते थी और हमारे प तो बहुत सारे किसानों के उपर प्रेशिड आ गया क्यूंकि वह जितनी उपज करते थे उससे जादा उन्हें लगान देना पड़ता था और इस तरीके से वह अपना घर नहीं चला पाते थे और जो कारीगर थे वह भी अपना काम उस तरीके से नहीं चला पाते थे जैसे पहले चलाया जाता था क्योंकि अंग्रेजों के आने के बाद व्यापार पर भी अंग्रेजों का बहुत जादा अधिकार हो चुका था तो इस तरीके से भारतिये जनता कहीं न कहीं एक तरह से हम कहें कि बेरोजजगार हो चुकी थी और उसे कमाई का कोई ना कोई साधन तो और इसलिए वो अंग्रेजी सेना में शामिल हुई क्योंकि वो उनके लिए आय का एक श्रोथ मालूम हुआ और तो इस तरीके से हम देखेंगे और दूसरी चीज यह भी है कि राष्ट्रे भावना ना होने के चक्कर में उन्होंने सिफ यह देखा कि हमारी इंकम का श्रोथ है तो इसमें शामिल हो जाओ बजाए इसके कि यह ब्रिटिश है या यह इंडिया है ऐसी उस वक्त कोई भावना पन पी नहीं थी तो इसका आंसर क्या होगा भी मैं लास्ट में लिख कर देदूगी फिलहाल आपने इसका आंसर समझ लिया है तो अब थर्ड पे देखते हैं कि मास्केट कहते हैं ठीक है तो यह तो हो गया मास्केट का आंसर दूसरा है मैच लॉग तो मैच लॉग का आप आंसर लिखेंगे कि बारूद को माचिस से चिंगारी देने वाली बंदूख को को मैच लॉग कहते कहते हैं अब मैं आपको दिखाती हूँ दूसरे प्रशन का लिखा हूँ आंसर वहां से आप इसे लिख सकते हैं तो देखिए दूसरे प्रशन का उतर आ जाएगा कि भारतिय जनता सिपाही के रूप में कम्पनी के लिए इसलिए काम करती थी क्योंकि उस समय भारतिय जनता में राश्रता की भावना का अभाव था साथ ही यह इनके लिए आयका एक श्रोत भी था तो यह कारण था कि भारतिय जनता सिपाही के लिए सिपाही के तौर पे कम्पनी के लिए काम किया करती थी तो ये थी आज की हमारी इतिहास की वरक्षीट I hope ये वरक्षीट आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी Thank you